अभी ऑफ लेट मैं प्रशांत किशोर जी को फॉलो कर रहा हूँ और क्योंकि उनकी बातें कनेक्ट करती हैं मेरे से।
क्यों?
I think वो सिर्फ वो तथ्य रखते हैं सामने और सार्थक बातें करती हैं, पॉजिटिव बातें करते हैं। तो आ,
आपको पता है, आप मेरे शो पर तीसरे मेहमान हैं जिन्होंने ये कहा है।
अच्छा।
पंकज त्रिपाठी जी और अक्षरा सिंह इससे पहले यही बात कह चुके हैं और इसलिए मेरी दिलचस्पी और बढ़ रही है क्योंकि प्रशांत किशोर से मेरा संवाद है, मुझे उनसे करना है, लेकिन नॉर्मल बिहारी के मन का मुझे अभी नहीं पता।
किसी तरह
मैं ग्राउंड पे जाऊंगा, देखूंगा वहां पर उनके मन में क्या चल रहा है, लेकिन जो बिहार से जिन्होंने निकल कर थोड़ा बहुत नाम कमाया है, थोड़ा या बहुत ज्यादा नाम कमाया है, वो प्रशांत किशोर की बातें कर रहे हैं। क्यों ऐसा है?
क्योंकि वो ये सब अगेन कास्ट या रिलीजन और इन सबसे उठ के बहुत ही प्रैक्टिकल बातें कर रहे हैं। और स्पेसिफिकली एक बात, जैसे मैं भी थोड़ा सा इंटरेस्ट रखता हूँ पॉलिटिक्स में, <clears throat> मैं भी हमेशा सोचता था कि बिहार में आप कैसे रियलाइज करवाएं लोगों को कि मतलब क्या क्या समझ बूझ के vote Dena चाहिए। और मैं कहता था कि यार छोड़ो सब कुछ, मैं अपनी पत्नी से कहता था, बहुत बार पहले कह चुका हूँ कि सेल्फिश भी होके सोचे ना आदमी, ये बड़ी बड़ी बातें नहीं, समाज कल्याण, देश कल्याण, जाति कल्याण, कम्युनिटी, कुछ नहीं, अपने बारे में सोचिए, आपको क्या मिल रहा है, क्या चीज़ से आप पर असर पड़ता है और आपके बच्चों पर। तो ये अगेन कोइंसिडेंस है कि दो दिन पहले ही मैंने प्रशांत किशोर का कोई इंटरव्यू देखा और उसमें वो एग्जैक्टली यही बात कर रहे थे कि सेल्फिश होके you know जो अभी वो गांव-गांव टूर कर रहे हैं, तो मुझे लगा कि नहीं, वो तो फिर वही है ना, आप कनेक्ट पाते हैं और आप उनकी जो भी और बातें मैंने सुनी हैं वो बहुत प्रैक्टिकल लगती हैं, बहुत ऑनेस्ट लगती हैं।